एक कपड़ा जो जिस्म से चिपका हो आपके पैरों से चिपका हुआ हो और वो कपड़ा आपके घुट्रें और रान से होते हुए आपकी कमर तक आए जिसको आप लेगी कहें और इसके ऊपर एक कुर्ती पहल ली जाए और इस तरीके से मार्केट में बाजार में शोपिंग क जाए ऐसी आव्रत को आपकी नजर में वेशन पर सका जा सकता है लेकिन मुहमद अर्, रसूल नजर में ये ललगी ये आवरत नंगी है नंगी है नंगी है ये है एक खपड़े झाना हो जल्झी जाओ और जिसको उड़ना हो भी उड़ जाओ ड्रामा करके रख लिया है और भी अभी जिसको जाना हो चले याओ बाद मैंने उड़ने दूँगा चाय पे शाब यही निकल जाए जाई यह भी निकल जाई यह जिसको जाना हो हारिया हमारी नजनों में फैशन परस्त है लेकिन अल्लह के रसूल ना ऐसी औरतों को क्या कहा नंगी मैंने नहीं कहा पूछो इन उलमा से आरियात का मतलब क्या होता है कासियात कपड़े पहनेंगी आरियात लेकिन नंगी होंगी ऐसी औरतों के बारे में कहा है नंगी होंगी यहाफ आस्तीनों के कपड़ यहाँ चल रही है यह खुला हुआ है साड़ियां चल रही तो ऐसी कि यहाँ तक का बिलाउच पहने हुए है यह खुला है पेट खुला हुआ है और जो चद बुरके अब चल भी रहे हैं यार बंगाल में पहले तो चलते नहीं थे तो आप बुरकों में भी डिजाइन चलने लगी है कड़े हुए बुरके डिजाइन दार बुरके अब एक बात बताईए बुरके को आप एक तो डिजाइन दार बना रहे हैं और दूसरा अourत या लड़की या बुरका औरती है तो सीने पर फूल बना दी है ये बताईए यहां फूल बनाने की क्या जरूछ थी जब वो पहनती है तो फूल सीने पर और वो लड़की ने ये बुरका खरीदा क्यूं इसका मतलब क्या है कि वो भी इसलिए खरीद रही है ताके मेरे फूलों पर नजर यह सुनना पड़ेगा तुम्हें नहीं तुम्हारे बाप को भी सुनना पड़ेगा जब तक मैं इस कुर्शी पर हूँ यह थाल्टी यह पावर मुझे इसलाम ने दिया है सुनना पड़ेगा क्यों खरीदा है उसने यह बुर्का यूपी साइड में आ जाओ लखनो के बुर्के देख लो बंबई के देख लो हैदराबादी बुर्के देख लो कसम खुदा की अब बुर्के बुर्के नहीं रह गये अब साट साल की बुड़ी भी ओड़ ले तो ऐसा लगता जैसे वो अठारा साल की लड़की जा रही है यह बुर्के एक बार सचा वाकिया है साठ्प, पैंसर, सत्तर साल की बुड़िया ऐसा ही बुर्का ओड़के चेहरा छुपाएंगे जा रही थी धीरे- बुढ़ी थी वो धीरे दीरे चल रही थी तो एक लड़का उसका पीछा करने लगा 20-20 साल का लड़का उस बुढ़ी का पीछा करने लगा क्योंकि जो वो सोचने लगा बुरका इतना खुबसूरत है तो बुरके के अंदर कितना खुबसूरत माल होगा बुर्के वाली कैसी होगी उसका पीछा करने लगा बुर्या धीरे धीरे चल रही लड़का समझ रहा मुझे लिफ्ट दे रही मेरी वज़े से धीरे धीरे चल रही जबके वो अपनी कमजोरी की वज़े से धीरे धीरे चल रही बुरिया समझ गई कि लगा मेरा पीछा कर रहा है तो थोड़ी दूर चलने के बाद उसने अपना नकाब खोला और अपनी तुतलाती जबान में बोली बेटा लड़के का तो मूड खराब हो गया कमभखत मेरा तो माम रही गड़बड हो गया बेटा तू मेरा पीछा क्यों कर रहा है मैं तो तेरी अम्मा की उमर की हूँ लड़के को भी गुस्सा आ गया बाद मैं अपने लिए नहीं अपने अबा के लिए ढून रहा हूँ अब 65-70 साल की बुड़ीयों को ऐसे खुबसूरत बुड़के पहनने की क्या जरूरत बुड़कों का मकसद जो कभी था पर्दा लेकिन आज उनका मकसद भी वो नहीं रहे गए लगा के नभी के जमाने में एक सहाबी लगा के नभी के पास आती है मुस्न अद अभमत की सखी रवायत जिनकी चादर कपड़े से नीचे टखने से नीचे चपल से नीचे जमीन की मिटी उडाती हुई आती है और के लगा के रसूल मैं इस चादर को ओड़कर नमास पढ़ने जाती हूँ आपने का चादर इतनी नीची होनी चाहिए उसने का ऐüd अला के नभी कभी कभी जमीन पर पेशाबो पाइखाना पढ़ा होता है, गंदगी पढ़ी होती है तो क्या मैं थोड़ी सी उपर करके पाइखाना गंदगी को किरोस करके आगे निकल जाओं आपने का नहीं दाएं से निकल जा कहने लगी दाएं भी मर्द बैटे होते हैं मुझे उसी गंदगी के उपर से निकलना है ऐ ला के रसूल इजासत दे दीजिए मैं थोड़ा सा उपर कर लूँ और निकल जाओं उसके बाद नीचे कर लूँगा जब गंदगी को किरोज कर लूँगी तो चादर में नीचे कर लोंगी अगर मर्द दाएं बैटे हैं बाएं बैटे हैं तो तूसी गंदगी की उपर से निकल जा कहने लगी अगर रसूल वो गंदगी मेरी चादर में लग जाएगी आप मुझे उपर उठाने की अजाज़त नहीं दे रहे हैं तखने से उपर चपल से उपर चादर उठाने की अजाज़त क्यों नहीं दे देते हैं आप में का नहीं चादर उठाने की अजाज़त चपल से भी उपर चादर उठाने की अजाज़त नहीं दूगा का अल्ला के रसूल फिर उस चादर में पेशाब और पाइखाना लग जाएगा आपने का लग जाने दे कहने लगी है अल्ला के रसूल उसी चादर को तो ओड़ कर मैं नमास पढ़ती हूं मस्जद में जब उपर ओरतों का लग इंतिजाम होता है या पर्दे में ओरतों का इंतिजाम होता है तो मैं इसी चादर को ओड़े ओड़े नमास पढ़ती हूं आपने का उसी चादर को ओड़े कर नमास पढ़ ले कहने लगी उसमें पेशाब और पाइखाना लग जाएगा क्या उसी ओर चादर गोड़ कर दमाज पर लूँ आप ने फरमाया हाँ आय ओरत जब पेशाब और पाय खाना तेरी चादर में लगेगा जब तू आगे बढ़ेगी तो तेरी चादर जमीन पर पड़ी हुई मिट्टी से रगड़ खाएगी क्योंकि तेरी चादर नीचे है जब पेशाब और पाय खाना उसमें भर जाएगा जब तू आगे बढ़ेगी तो जमीन पर पड़ी हुई मिट्टी पर तेरी चादर रगड़ खाएगी और जमीन पर पड़ी हुई मिट्टी से रगड़ने की वजह से जमीन की पाक मिट्टी तेरी चादर को पाक कर देगी लेकिन तुझे चादर उठाने की जाज़त नहीं उसी चादर में तू नमास पढ़ ले गंदगी लगती है तो लग जाने दे आगे बढ़ेगी तो जमीन पर पड़ी हुई पाग मिटी तेरी चादर को पाग कर देगी मेरे भाईयो पेशाब औ पाइखाना देख कर भी अल्ला के रसूल ने औरत को चादर उठाने की अजाज़त नहीं दी मेरी बहनों तुम्हारे दिल कैसे गवारा कर लेते हैं जलसों में भी चूड़ियां खरीदने के लिए बैलूंस खरीदने के लिए जलेमियां खरीदने के लिए तुम किस तरीख से लेडिस पिंडाल से निकल कर तुम बादारों में खूम लेती हो शर्मानी चाहिए तुम्हारे कलेजे और तुम्हारे दिल कैसे गवारा कर लेते हैं ये लड़के और लड़किया एक जगे शौपिंग करें दुकानदारी करें खरीदारी करें ये तुम्हारे कलेजे तुम्हारे जमीर कैसे गवारा कर लेते हैं कोई मर्द किसी औरस से तनहाई में नमिले कोई मर्द किसी औरस से अकेले में नमिले कि उसमें तीसरा शैतान होता है उसमें तीसरा पहगाने वाला शैतान होता है मेरे भाईयो इसलाम का कानून यही है इसलाम का निजान यही है एक औरत उसका शोहर मर चुका है औरत के पास बहुत ज़्यादा पैसा है वो हज करना जाना चाहती है शोहर इंतिकाल कर गया अब और अकेले हज करने नहीं जा सकती है जबके मुस्तती है साहिब इस्तितात है हज करने जाना चाहती है अच्छा काम करने जाना चाहती है इसलाम कहता है कि तेरा शोहर नहीं है तो भाई के साथ जा भाई नहीं है तो बाप के साथ जा बाप नहीं है तो बेटे के साथ जा लेकिन किसी महरिम का होना जरूरी है उसके साथ जा चीख कर अउरत कहती है कोई नहीं है मेरे पास दौलत है अल्ला के नभी कहते है फिर दौलत सवाल कर अपने पास रख अगर तेरा भाई नहीं है, बेटा नहीं है, शोहर नहीं है, बाब नहीं है, कोई महरम नहीं है तो तु आकेले हचकरने नहीं जा सकती है नहीं, आए अल्ला के नbility मेरा प्रोस में बड़ा च्छा नेक हाजी नमाजी नेक अग्मी रहता है मैं इसको भाई बना लेती हो चली जाओ जाओ फरमाया नए नए मूtha भाई भाई बना कर उसके साथ तुम हच करने नहीं जा सकती हो इसलिए कि अपने मूँ से किसी को भाई बोलने से वो तुम्हारा सगा भाई नहीं हो जाएगा अपने मूँ से किसी को बेटा बोल देने से वो बेटा नहीं हो जाएगा तुम किसी को बेटा बोल दो भाई बोल दो जो चाहो बोल दो लेकिन इसलाम ये कहता कि उसके साथ भी औरत को इजाज़त नहीं है कि वो हज़ करने जाए अगर कोई नहीं है तो मत जाओ लेकिन इसलाम इस बात की जाज़त नहीं देता है कि तुम हखे ले जाओ या किसी को बहन किसी को भाई या बेटा बना कर जाओ इस बात की जाज़त नहीं देता इसलाम एक अबादत में हज जैसी अबादत में भी औरत को किसी गहर मर्द को मू बोले भाई और मुबोले बेटे के साथ भी जाने की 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 इतनी खुम्सूरत रबादत करने की अजासत नहीं देता है तो मेरे भाईयों फिर पर्दे की फिर आउरत को बाजारों में घूमने की अजासत कैसे देगा फिर बाजार में घूमने और बाजार में सेरो तफरी की अजासत कैसे देगा हماری मापेनों को इस बात को सोचना चाहिए गहर करना चाहिए संजीत की से इसको लेना चाहिए एक जमाना था حضرت ऐफात्मा कह रही है ऐख आली मैं इतनी बीमार हूँ उतनी बीमार हूँ लगता नहीं कि इस बीमारी में मैं बच पाऊंगी है आली अगर मुझे कुछ हो जाए अगर मेरा इंतिकाल हो जाए है आली तो मुझे दिन के उजाले में दफनाने मत ले जाना राग की तारीकी में इशा की नमाज के बार मुझे कबरस्तान में दफन करना हदरत आली ने का आई फातिमा ऐसा क्यूं कह रही हो अगर तुम्हारा इंतिकाल सुबा फजर के बाद हो तो क्या इशा तक हम तुम्हारे जनाजे को रखेंगे मिट्डी को रखेंगे तुम्हारे बाप का तुम्हारे अबू का फर्माने की मैद को जल्दी कबरस्तान ले जाओ फिर मैं लेट कैसे करूँ फर्माती है आए आली आए मेरे प्यारे शोहर मुझे रात में ही ले जाना मेरा मेरी बात को गिरा बांदो मेरी बात को मस्बूती से पकड़ लो मेरी वसीयत को याद रखना चाहे मेरा इंतिकाल कभी भी हो लेकिन मुझे इशा के बात दफनाना मुझे दिन के उजाले में कबरस्तान न ले जाना है आली मैं नहीं चाहेती हो कि मेरे मुर्दा जिस्म पर पड़े हुए कफन पर भी किसी गेर मर्द की नजर पड़े मैं अपने कफन पर भी किजी गेर मर्द की नजर पड़े मेरे भाईयों इंतिकाल के बाद निकाह जाइज नहीं है इंतिकाल के बाद शादी नहीं होती है लेकिन इंतिकाल के बाद भी अपने जिस्म को तो छोड़ो अपने कसन को भी किजी गेर मर्द को देखने की जाज़त नहीं दे रही हैं ये था हद़ते फातिमा का परदा इस परदे की रोशनी में मेरी बहनों अपने गरीबानों में जाख कर देखो अपने अपने गरीबानों के बटन कहो और तलाश करो हम कहां खड़े हैं हमारा परदा क्या है हमारी इज़त तो आप रूँ क्या है आज हम हमारे चेहरों को हरकस और नाकस देख रहा है कल तक हमारे इन खूबसूरत गालों को कभी आसमान की निगाहोंने भी नहीं देखाता चांद और सितार उने भी नहीं देखाता और आज जो चाहता है देख लेता है हर कसो नाकस जिसको चाहो आज वो बड़ी आसानी से हमारी बहनों बेटियों का दीदार कर रहा है और एक और बात जितना अमीर बाप है जितना भी बाप अमीर मिलेगा आपको आप देखिएगा उसकी बेटी उतने ही कम कपड़े पहने हुए होगी किस बात का अमीर है तू काहे का अमीर है तू अपनी बेटी को पांच मीटर का कपड़ा लाकर नहीं दे सकता है तो काहे का अमीर है तू कंजूस और बखील बाप अल्ला ताला ने इन अमीरों को ऐसी सजा दी है ऐसी सजा दी है कल तक ये गरीबों की लड़कियों को डांस कराया करते थे आज अल्ला ताला ने इन अमीरों की लड़कियों के जिस्मों से कपले उतार कर उनको लोगों की नजरों को दीदार करने पर मजबूर कर दिया आज इन अमीरों की लड़कियों के जिस्मों से कपले उतना कर मेरी प्भवाईों आप अपनी बेहनों के जिम्मेतारें ल्ला के नभी ने फ़रमाया कि जिस का जिस लड़की का बाप जिस की बेटी बेपर्दा खूमे वो बाप दयूस है जिसकी बेटी पे परदा घूमे वो भाई दयूस है जिसकी बेटी पे परदा घूमे वो बाब दयूस है जिसकी बीवी पे परदा घूमे वो शोहर दयूस है गोर करो कितनी साफ लफजों में कितने साफ लफजों में अल्ला के नभी ने फरमाया जिसकी बेहन बेपरदा खुमे वो भाई दयूस जिसकी बेटी बेपरदा खुमे वो बाप दयूस जिसकी बेटी बेपरदा खुमे वो बाप दयूस कर दो